विक्रम और बेताल, बेताल की अगली कहानी, ज्यादा पापी कौन, भोगवती नाम की एक नगरी थी, उसमें राजा रूप सेन राज करता था, उसके बास चिंतामनी नाम का एक तोता था, एक दिन राजा ने उससे पूछा, हमारा ब्याह किस के साथ होगा, तोते ने कहा, गद देश की राज कन्या के पास एक मैना थी, उसका नाम था मदन मंजरी, एक दिन राज कन्या ने उससे पूछा की मेरा विवाह किस के साथ होगा, तो उसने कह दिया की बोगवती नगर के राजा रूप सिन के साथ, इसके बाद दोनों को विवाह हो गया, राणी के साथ उसकी मैना भी आ गई, राजा रानी ने तोता मैना का ब्याह करके उने एक पिंजडे में रख दिया, एक दिन की बाद की तोता मैना में बहस हो गई, मैना ने कहा, आदमी बड़ा पापी, दगाबाज और अधर्मी होता है, तोते ने कहा, स्त्री जोटी, लालची और हत्या मैना ने कहा, क्या बात है, तुम आपस में लड़ते क्यों हो, मैना ने कहा, महाराज मर्ग बड़े बुरे होते हैं, इसके बाद मैना ने एक कहानी सुनाई, इलापुर नगर में महाधन नाम का एक सेट रहता था, विवाह के बहुत दिनों के बाद उसके घर एक लड़का पैदा हुआ, सेट ने उसका बड़ी अच्छी तरह से लालन पालन किया, पर लड़का बड़ा होकर जुआ खेलने लगा, इस बीच सेट मर गया, लड़की ने अपना सारा धन जुए में खो दिया, जब पास में कुछ ना बचा तो वह नगर छोड़कर चंदरपुरी नाम नगरी में जा पहुचा, वहां हेंगुप नाम का साहुकार रहता था, उसके पास जाकर उसने अपने पिता का परिचे दिया और कहा कि मैं जहाज लेकर सौदागरी करने गया था, माल बेचा, धन कमाया, लेकिन लोट्ते में समुद्र में ऐसा तुफान आया कि जहाज ढू अपनी लड़की से उसका ब्याह कर दिया, दोनों वही रहने लगे, टंत में एक दिन वहां से बिदा हुए, सेख ने बहुत सा धन दिया और एक दासी को उनके साथ बेच दिया, रास्ते में एक जंगल परता था, वहां आकर लड़के ने स्त्री से कहा, यहां बहुत दर है तुम अपने गहने उतार कर मेरी कमर में बाग दो, लड़की ने ऐसा ही किया, इसके बाद लड़के ने कहारों को धन देकर डोले को वापस करा दिया और दासी को मार कर कोई में डाल दिया, फिर स्त्री को भी कोई में पटक कर आगे बढ़ गया, स्त्री रोने लगी, एक पिर उधर जा रहा था जंगल में रोने की आवाज सुनकर वह वहां आया उसे कुए से निकाल कर उसके घर पहुचा दिया स्त्री ने घर जाकर माबाप से कह दिया कि रास्ते में चोड़ों ने हमारे गहने छीन लिये और दासी को मार कर मुझे कुए में धकेल कर भाग गए बाप ने उसे धादस बधाया और कहा कि तू चिंता मत कर तेरा स्वामी जीवित होगा और किसी दिन आ जाएगा उधर वह लड़का जेवर लेकर शहर पहुँचा उसे तू जुए की लत लगी थी वह सारे गहने जुए में हार गया उसकी बुरी हालत हुई तो वह ये बहाना बना कर कि उसके लड़का हुआ है फिर अपनी ससुराल चला वहाँ पहुचते ही सबसे पहले उसकी स्त्री में ली वह बढ़ी खुश हुई उसने पती से कहा आप कोई चिंता ना करें मैंने यहाँ आकर दूसरी ही बात कही है जो कहा था वह उसने बता दिया सेथ अपने जमाई से मिलकर बड़े प्रसंद हुए और वन्होंने उसे बड़ी अच्छी तरह से घर में रखा कुछ दिन बाद एक रोज जब वलर की गाने पहने सो रही थी उसने चुपचाप छुरी से उसे मार डाला और उसकी गाने लेकर चंपत हो गया मैं ना बोली महाराज ये सब मैंने अपनी आँखों से देखा ऐसा पापी होता है आदमी राजा ने तोते से कहा अब तुम बताओ कि स्थ्री क्यों बुरी होती है इस पर तोते ने ये कहानी सुनाई कंचनपुर में सागरदत नाम का एक सेट रहता था उसके श्रीदत नाम का एक लड़का था वहां से कुछ दूर पर एक और नगर था श्रीविजेपुर उसमें सोंदत नाम का सेट रहता था उसके एक लड़की थी वह श्रीदत को ब्याही थी ब्याह के बाद श्रीदत व्यापार करने पर देश चला गया बारा बरस हो गए और वन आया तो जैश्वी व्याकुल होने लगी एक दिन वह अपनी अटारी पर खड़ी थी कि एक आदमी उसे दिखाई दिया उसे देखते ही वह उस पर मोहित हो गई उसने उसे अपनी सकी के घर बुलवा लिया रात होते ही वह सकी के घर चली जाती और रात बर वहां रहकर दिन निकलने से पहले ही लोटाती इस तरह बहुत दिन बीट गए इस बीच एक दिन उसका पती पर देश से लोटाया स्त्री बड़ी दूर, खीर हुई अब वह क्या करे पती हारा ठका था, जल्दी ही उसकी आँख लग गई और स्त्री उठकर अपने दोस्त के पास चल दी रास्ते में एक चोर खड़ा था, वह देखने लगा कि स्त्री कहा जाती है धीरे धीरे वह सहेली के मकान पर पहुँची चोर भी पीछे पीछे गया, संयोग से उस आदमी को सापने काट लिया था और वह मरा पड़ा था स्त्री ने समझा सो रहा है, वहीं आंगन में पीपल का एक पेर था, जिस पर एक पिशाच बैठा ये लीला देख रहा था उसने उस आदमी के शरीर में प्रवेश करके उस स्त्री की नाग काट ली और आफिर उस आदमी की देख से निकल कर पेर पर जा बैठा स्त्री रोती हुई अपनी सहेली के पास गई, सहेली ने कहा कि तुम अपने पती के पास जाओ और वहां बैठ कर रोने लगो कोई पूछे तो कह देना की पती ने नाग काट ली है, उसने ऐसा ही किया, उसका रोना सुनकर लोग इकठे हो गए, आदमी जाग उठा, उसे सारा हाल मालूम हुआ तो वह बड़ा दू, खी हुआ लड़की के बाप ने कोटवाल को खबर दे दी, कोटवाल उन सब को राजा के पास ले गया, लड़की की हालत देखकर राजा को बड़ा गुसा आया, उसने कहा इस आदमी को सूली पर लड़का दो, वो चोर वहां खड़ा था, जब उसने देखा कि एक बेकसूर आदमी को सूली पर लड़काया जा रहा है तो उसने राजा के सामने जाकर सभाल सच सच बता दिया बोला अगर मेरी बात का विश्वास न हो तो जाकर देख लीजिए उस आदमी के मुँँ में स्त्री की नाक है राजा ने दिखवाया तो बात सच निकली इतना का कर तोता बोला हे राजा स्त्रियां ऐसी होती है राजा ने उस स्त्री का सिर मुणड़ा कर गदे पर चड़ा कर नगर में गुमवाया और शेहर से बाहर चुड़वा दिया ये कहानी सुना कर बेताल बोला राजा बताओ की दोनों में ज़्यादा पापी कौन है राजा ने कहा स्त्री बेताल ने पूछा कैसे राजा ने कहा मर्द कैसा ही दुष्ठो उससे धर्म का थोड़ा बहुत विचार रहता ही है स्त्री को नहीं रहता इसलिए वहाद एक पापिन है राजा के इतना कहते ही बेताल फिर पेर पर जालट का राजा लोट कर गया और उसे पकड़ कर लाया रास्ते में बेताल ने पहांचनी कहानी सुनाई ऐसे ही और भी धेरो मज़ेदार कहानियों और हैरान कर देने वाले किस्सों अनसुल जी गड़नाओं, रहस्यों और जानकारियों के लिए अभी हमारे चैनल को सबस्क्राइब करे आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक जरूर कीजिए और शेयर भी कीजिए नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन को दबा दे ताकि लेटस्ट अपडेट आपके पास सबसे पहले पहुचे